ध्यान के लिए त्यार हो जाईए किसी भी सुधा जनक आसन में बैठ जाईए पीठ गर्दन सीर सीधा रहेगा हाथ की अंगलिया चिन या ज्यान मुद्रा में या अपने हाथों को गोद में भी रख सकते हैं अपने आपको बेवस्तित कर लिजे ताकि आप सरीर में बिना कोई तनाव अन्भव किये कुछ देर तक इस्तित बैठ सके आखों को धीरे से बंग कर लिजे और आप अपने सरीर के परतिस्ज़ग हो जाईए अपने सरीर के परतिस्ज़ग ता बनाए रखिए संपून सरीर के परतिस्ज़ग बने रहना है जितना ही आप अपने सरीर के परतिस्ज़ग रहेंगे उतना ही आपका मन सांथ होता जाएगा अप सरीर के सज़गता के साथ साथ अपने स्वास के परतिस्ज़ग हो जाईए स्वास सहज और सभाविक होनी चाहिए आप स्वास ले रहे हैं स्वास छोड रहे हैं अपनी नासिका छिद्रों में स्वास को आते जाते महसूस कीजिए जैसे जैसे आप स्वास के परतिस्ज़ग होएंगे आप कमंड सांथ होने लगेगा अज現在 भी महस्वादेगे विironटनी नासिया के परतिस्ज़ग होने जैसे अब अपनी चेतना को बाहर से आती आवाजों को पर ले जाए एक एक आवाज को सुनते जाए आवाज कहां से आती है किस चीज की है आवाज कौन कर रहा है इसका चिंतन विशलेशन नहीं करना है बस साक्सी भाव से आवाज को सुनते जाना है कान और आवाज के बीच घट रहे घटनाओं का साच्छी बने रहे दूर से आतुई आवाज या नजिक से आतुई आवाज किसी भी तरह की कोई भी आवाज हो उसे सुनी सुक्ष में से सुक्ष में आवाज को सुनना है आवार आवाज को सुना में इस ध्यान के तिन पहलू है पहला है आवाज दूसरा है कान और तीसरा है कान और आवाज के बीच में रहने वाला इसी के पर्ति आपको सजग रहना है कान और आवाज के बीच घट रहे घटनाओं का साच्छी बने रही आवाजों को सुनके जाई अपने कान को साउंड रिकोर्डर के माइक्रोफोन की तरह प्रयोग करना है जैसे साउंड रिकोर्डर का माइक्रोफोन अपनी परिधी में आती ही किसी भी आवाज को प्रहित कर लेता है उसी तरह आपका कान भी कोई भी आवाज हो उसे सुने एक-एक आवाज को सुनते जाईए आवाजों का विसलेशन नहीं करना है साच्षी भाव से आवाजों को सुनते जाना है कि एक आवाज भी आवाजों कर नहीं ख 것으로 प्रहते ही प्रहते है कि आवाजों का विसलेशन वाजों किसी देट है आवाजों गर आवाजों एक्षै कि पन hammond अब अपने मन में आतु विचारों के पृतिस सजग बनिये. स्वेंग से परकट विचारों को देखना है. आपको कोई विचार मन में नहीं लाना है. मन में आतु ही एक एक विचार को देख दे जाई. बीचार वस्वतार बीचार चाहे अच्छे हो या बुरे उसे रोकना नहीं है। उसे आने जाने देना है। जो भी विचार प्रकट होंगे वह सब आपके अंतरमन की घहराईयों से ही आएंगे। बस उन विचारों को साथ सी भाव से देखते जाएए। बीचारों को इस तरह देखिए जैसे टेली बिजन पर कोई इंद्रिस से चल रहा हो। कर दो को जाएए। मन में आते ही विचार को देखते जाईए ये सारे विचार आपके आंतरिक व्यक्तित्वी की ही अभ्यक्तियां हैं इसे देखते जाईए सजग बने रही एकिक विचार के पड़ते पूरी सजगता है विचार के उपर ऐसा नहों विचार आए और चले जाए और आपको पता ही नहों कभी कभी विचारों को देखने के करम में बुरे विचार भी आ जाते हैं ऐसे विचारों को रोकना नहीं है उसे प्रकट होने देना है बस आपको साक्षी भाव से उस विचार को देखते जाना है नाकारात्मत विचार काफी हटीले होते हैं ये जल्दी से बाहर नहीं निकलते हैं कभी-कभी ऐसा भी होता है विचारों को देखने के करम में कि कोई विचार ही ना आ ले आपके मन में ऐसे इस्थिती आ सकती है या इस्थिती विचार सुनेता के स्थिती कहलाती है इस इस्थिती के पती भी जागरुक रही है विचारों को देखते जाई जब बूरे विचार मन में आ जाते हैं उसका दमन नहीं करना है बस उसे देखते जाना है नहीं तो ऐसे विचार दोगुने बेग से फिर से प्रकट होते हैं ऐसे विचार काफी हठीले होते हैं सभी तरह के विचारों को दर्श्टा भाव से देखते जाई विचारों को आने जाने दीजी झाल झाल ध्यान का यह अभ्यास मापति की ओर है अपनी चेतना को फिर से बहें मुखी कीजिए बाहर से आती आवाजों को सुनिए अपने सरीर के प्रतिसजक बनिए अपने सरीर को मांसी की रूप से देखिए अब अपनी चेतना को आईब्रो सेंटर पे ले आईए आईब्रो सेंटर पे एक दिब्बे जोती का अंभाव कीजिए इसी दिब्बे जोती के उपर एकार्टा बनाये हुए तीन बार ओम मंत्र का उचारन करेंगे ओम मंत्र के उचारन के लिए लंबी घहरी स्वास भरिए आईब्रो आईब्रो सेंगा अंभाव झाल आखों को बंद रखना है, दोनों हाथ के थलियों का आपस्वर गड़िये हैं अ थलियों में गर्माहट लएए । और चेहरि कुपर दूनों को थलियों को रखिए दीरे से आखो Bernard के पीछे ही खोड लेना हैं और हतली को हटा लेना हैं ध्यान का भ्यास माप्थ हो रहा है